आप डरे नहीं, घबराए नहीं, निराश न होए, दुखी न होए, परेशान न होए, ये सोचकर कि दुष्ट मेरे जीवन में काम कर रहा है, दुष्ट मेरे जीवन में रुकावटें, बाधाओं को लेकर के आ रहा है।
यदि आज कोई भी जन दुष्ट आत्मा से ग्रसित है, यीशु मसीह के नाम से दुष्ट आत्माएँ उनके जीवन से, फैमिली से निकलकर चली जाएँ।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि शैतान आपके ऊपर विजयी नहीं हो सकता। हम इसे बहुत से भाई बहन हैं जो सोचते हैं कि दुष्ट उनके जीवनों में कार्य कर रहा है, दुष्ट उनके जीवनों में रुकावटें, बाधाओं को लेकर के आ रहा है, दुष्ट उन पर हावी हो रखा है, दुष्ट उन्हें हरा रहा है, दुष्ट ने उन्हें दबा दिया है। नहीं, ऐसा नहीं है। यदि आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो दुष्ट आप पर विजयी नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्यों आखिर दुष्ट आप पर विजयी नहीं हो सकता? एक वचन हम लोग पढ़ेंगे, यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका एक अध्याय और पांच पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
ज्योति अंधकार में चमकती है और अंधकार ने उसे ग्रहण न किया। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि यीशु ज्योति है और यीशु इस जगत में आया, यानी कि वो ज्योति इस जगत में आई और अंधकार ने उसे ग्रहण नहीं किया। परंतु इंग्लिश में लिखा है कि darkness has not overcome it, means कि अंधकार ज्योति पर विजय नहीं हो पाया। जो अंधकार इस दुनिया में फैला हुआ था, वो दुष्ट, उसके कार्य, पाप, वो यीशु पर जो ज्योति है उस पर विजय नहीं हो पाया। परमेश्वर ज्योति है। कल रात की प्रार्थना में हमने देखा कि परमेश्वर ज्योति है, यीशु मसीह ज्योति है। यीशु मसीह इस धरती पर आए और लिखा है कि वो अंधकार जो इस धरती में है, शैतान, दुष्ट, वो यीशु मसीह पर, उस ज्योति पर विजय नहीं हो पाया, अपितु वो हार गया, वो नष्ट हो गया और यीशु मसीह का प्रकाश इस दुनिया में धीरे-धीरे फैलने लग गया। और आज आप और मुझ तक वो प्रकाश फैल चुका है। वो दुष्ट ज्योति पर विजय हासिल नहीं कर पाया और ना ही कभी कर पाएगा। और परमेश्वर का वचन कहता है कि तुम जगत की ज्योति हो, तुम ज्योति की संतान हो। अब आप और मैं भी ज्योति हैं, हम ज्योति की संतान हैं। मींस जब हम ज्योति की संतान हैं तो हम पर भी वो डार्कनेस, वो अंधकार, वो पाप विजयी नहीं हो पाएगा, वो दुष्ट विजय नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि हम भी ज्योति की संतान है। कल रात की प्रार्थना में हमने देखा कि हम भी ज्योति की संतान हैं, परमेश्वर के द्वारा चुने हुए लोग हैं, उसके निज प्रजा हैं, उसकी ज्योति हैं हम लोग। तो वो दुष्ट हम पर विजयी नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे अंदर अब प्रभु वास करता है, वो ज्योति अब हमारे अंदर वास करती है। और यदि आप उसके पीछे चलते हैं, उस पर भरोसा रखते हैं, तो वो दुष्ट आप पर विजय हासिल नहीं कर सकता है। इसलिए आप डरे नहीं, घबराए नहीं, निराश न होए, दुखी न होए, परेशान न होए, ये सोचकर कि दुष्ट मेरे जीवन में काम कर रहा है, दुष्ट मेरे जीवन में रुकावटें, बाधाओं को लेकर के आ रहा है, दुष्ट मेरे जीवन में बीमारियों को लेकर आया। नहीं नहीं, इस गलतफहमी में आप न जिए। यदि आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो आप ज्योति की संतान हैं। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि उन पर जादू टोना हो रखा है, उनको श्राप दिया गया है। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब आपने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया तो आपने इन सब चीजों से छुटकारा पा लिया। अब आप ज्योति की संतान हैं और ज्योति की संतान पर कोई भी दुष्ट हावी नहीं हो सकता, उस पर वो विजय नहीं हो सकता है, क्योंकि हम परमेश्वर के द्वारा चुने हुए हैं, उसके राज्य के वारिस हैं और वो स्वयं हमारे अंदर वास करता है और हम परमेश्वर के राज्य में चल और फिर रहे हैं। अब आपके पास अधिकार है उस दुष्ट को भगाने का और वो आपकी आज्ञा को मानेगा, क्योंकि आप ज्योति की संतान हैं। इसलिए आप घबराएं नहीं, निराश न होएं, दुखी न होएं, परेशान न होएं, बल्कि प्रभु पर भरोसा रखें, प्रार्थना करते रहें। आप उस दुष्ट पर विजयी हो चुके हैं, आप उस दुष्ट पर विजयी हो चुके हैं, आप विजयी राजा की संतान हैं, आप भी विजय हो चुके हैं। आप जानते हैं प्रभु यीशु मसीह ने उसके सर को कुचल दिया है, वो हारा हुआ है, वो दुष्ट हार चुका है और आपने और प्रभु यीशु मसीह ने उस दुष्ट पर विजयी हासिल कर ली है। इसलिए घबराए नहीं, निराश न होए, दुखी न होए, परेशान न होए, प्रभु पर भरोसा रखें, प्रार्थना करते रहें। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन। दोस्तों, आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि हम लोग फिर से आप लोगों के सम्मुख एक नया भजन लेकर के आ रहे हैं, जो कि आपको इस नए चैनल पर सुनने को मिलेगा, जिसका नाम है अमृता मसीह ऑफिशियल। जरूर से जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और हम आशा करते हैं, ये विश्वास करते हैं कि इस नए भजन के द्वारा आप बहुतायत से आशीष पाएंगे।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं इस नए दिन के लिए, इस नई सुबह के लिए। आशा करती हूँ कि आपने बड़े ध्यान से प्रभु के वचन को सुना है और परमेश्वर आपको हर प्रकार के अंधकार की बातों से छुटकारा देंगे। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर, हमारे प्यारे पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता कि आप अच्छे और भले पिता हैं, हमसे प्यार करने वाले पिता हैं और आप हमारी प्रार्थना हमेशा सुनकर उसका उत्तर देते हैं। और आज जितने भी भाई बहन, बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग हमारे साथ पिता इस subah ki prathna में शामिल हैं, मैं चाहती हूँ प्यारे प्रभु कि आज आप उनकी प्रार्थना सुने, आज आप उनके जीवनों में कार्य करें, आज उनके जीवन में जो अंधकार है उसमें अपनी ज्योति को आप चमकाएं पिता, और अद्भुत रीति से इनके जीवन में कार्य होने पाए। धन्यवाद करते प्रभु आपकी होली प्रेजेंस के लिए जो आज हमारे मध्य में है। धन्यवाद पिता, आप हमारे मध्य उपस्थित है, आपका पवित्र आत्मा जो हमारा सहायक है वो हमारे मध्य में है पिता। हम आपका आदर और सम्मान करते हैं आपकी होली प्रेजेंस का। जितने भाई बहन पिता इस प्रार्थना को सुन रहे पिता, उनके साथ में, उनके परिवार के साथ में, उनके बच्चों के साथ में आपकी उपस्थिति इस समय, इस सुबह में है मेरे खुदा। आज के दिन के लिए ज्ञान बुद्धि समझ को, आपकी सहायता मदद को, पवित्र आत्मा की अगुवाई को प्रभु आज के दिन के लिए चाहते हैं पिता। आज के दिन में प्रभु आप अपने लोगों के लिए प्रभु डायरेक्शन को तैयार करें जिसमें प्रभु उन्हें चलना है और प्रभु वो अपने जीवन में राइट चॉइस कर सके प्यारे पिता, ताकि पिता आपकी ज्योति में वो चल फिर सके। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु, रात भर में अच्छी नींद से सुलाया, नया दिन आज दिखाया परमेश्वर प्रभु। इस नए दिन में परमेश्वर हम चाहते हैं आपकी विल, आपकी इच्छा पूरी हो पिता। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, धन्यवाद देती हूँ आपके वचन के लिए प्रभु, जिसके द्वारा आपने बातचीत किया और बड़े ही ध्यान से प्रभु आपके लोगों ने आपके वचन को सुना है। सच में मेरे पिता, अंधकार में जो ज्योति चमकती है पिता, परंतु उस अंधकार ने उसे ग्रहण न किया। हाँ प्रभु, इस वचन के लिए धन्यवाद प्यारे प्रभु यीशु मसीह। आज प्रभु जितने भाई बहन प्रभु यीशु मसीह, उन्हें लगता है प्रभु कि उन पर प्रभु अंधकार है और आज भी वो अंधकार में है, तो प्रभु यीशु आपकी ज्योति अंधकार में चमकती है पिता, और आप जो अंधकार में पड़े हैं उन्हें ज्योति पर लेकर आते हैं परमेश्वर पिता। प्रार्थना है प्रभु आज इनकी लाइफ में यदि इन्हें लगता है प्रभु जादू टोना है प्रभु, या फिर श्राप है, या फिर आज भी अंधकार की बातों में है, तो प्रभु मैं दुआ करती हूँ कि आज प्रभु इस वचन पर वो विश्वास करने पाए पिता कि इनके जीवन में वो ज्योति चमकी है जिसके द्वारा प्रभु इनके जीवन का अंधकार दूर हो गया है पिता परमेश्वर। प्रभु मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु, आज पिता उन नेगेटिव, उन अंधकार की बातों से इन्हें बाहर निकाले परमेश्वर पिता, और प्रभु ये आज इस बात पर विश्वास करने पाए कि इन पर कोई भी श्राप नहीं, इन पर कोई भी अंधकार के शक्तियां काम नहीं कर रही हैं, इनके जीवन में कोई भी गलत बात नहीं है, क्योंकि प्रभु तूने इनके जीवन में जो अंधकार में था उस पर ज्योति चमकाई है परमेश्वर, और आज ये तेरी संतान बन गए प्रभु, आज ये तेरे रोशनी में चल रहे प्रभु, तो इनका जीवन अंश अंश करके बदल रहा है प्रभु। मैं धन्यवाद करती हूँ जितने भाई बहन प्रभु अपने जीवन में प्रभु परिवर्तन को हर दिन में प्रार्थना के द्वारा जिन्होंने देखा है प्यारे प्रभु, हम चाहते हैं और अधिकाई से आप उन्हें बढ़ाएं मेरे परमेश्वर। आज के दिन में बहुत सी प्रार्थना विनतियां हैं प्रभु, जिन्हें लेकर प्रभु तेरे लोग तेरे सम्मुख बैठे हैं परमेश्वर। मैं दुआ करती हूँ प्रभु, ये अपने बच्चों के लिए, अपने हस्बैंड वाइफ के लिए प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु, उनके जीवन में आप कार्य करें। जब अपने बिजनेस जॉब के लिए प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु, आप कार्य करें मेरे खुदावंद। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु। बेस्ट जॉब आप इन्हें दे, बेस्ट लाइफ पार्टनर इन्हें दे प्रभु। पिता संतान की आशीष आप इन्हें दे पिता, और प्रभु इनका जीवन लाइटफुल हो पिता परमेश्वर प्रभु। कोई भी अंधकार की बातें प्रभु इनके जीवन में ना रहे पिता, वरन प्रभु वो उन सारी मेंटलिटी से बाहर निकलकर इस बात पर विश्वास करें कि प्रभु आपने इनके जीवन को ज्योतिर्मय किया है पिता। धन्यवाद। यदि आज कोई भी जन दुष्ट आत्मा से ग्रसित है, यीशु मसीह के नाम से दुष्ट आत्माएं उनके जीवन से, फैमिली से निकलकर चली जाएं। दुष्ट आत्मा को हम यीशु नासरी के नाम से मत्ती अठारह अठारहवीं आयत के अनुसार बांधकर अथाह कुंड में जाने की आज्ञा देते हैं। यीशु के नाम से उन्हें नष्ट होने की आज्ञा देते हैं। प्रभु धन्यवाद, आपने छुटकारा दिया। इसी समय ये आजाद हो गए हर प्रकार की दुष्ट आत्मा से प्रभु। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे पिता। प्रार्थनाएं, जितने लोग बीमार हैं पिता, कैंसर, ट्यूमर, अल्सर, पैरालाइज, हर प्रकार की जो बीमारी इनके शरीरों में पाई जाती है, यीशु मसीह के नाम से इन बीमारियों से कहते हैं निकल जाओ यीशु नासरी के नाम से। इसी समय इनके शरीर को छोड़ो यीशु नासरी के नाम से। प्रभु तेरी चंगाई का सामर्थ्य इनके शरीरों में बहने लगे, क्योंकि तेरा वचन कहता है प्रभु, तेरा वचन स्पष्ट है, क्लियर है, सत्य है, क्योंकि तेरा वचन कहता है मैंने आप तुम्हारी दुर्बलता को ले लिया और बीमारियों को उठा लिया। हाँ प्रभु, आप पहले ही कर चुके हैं। इस बात पर विश्वास करने पर, इस वचन पर विश्वास करने में आप अपने लोगों की सहायता मदद करें। थैंक यू लॉर्ड कि इनकी बीमारी, इनकी दुर्बलता, इनकी कमजोरी, इनका दर्द तूने लेकर इन्हें चंगा किया। प्रभु इस बात के लिए धन्यवाद कर सके कि ये चंगे हो गए हैं पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ कि आपने इन्हें चंगा किया। छोटे बच्चे इस समय चंगे हो गए, नौजवान चंगे हो गए, बुजुर्ग लोग चंगे हो गए, इनके बॉडी पार्ट्स रिन्यू हो गए प्रभु, सेंस ऑर्गन्स हील हो गए हैं, हड्डी हड्डी मांस मांस चंगा हो गया है। थैंक यू लॉर्ड फादर. जो चल फिर नहीं पाते वो चल फिर रहे हैं प्रभु, जो देख नहीं पाते, सुन नहीं पाते वो देख पा रहे, सुन पा रहे हैं प्रभु यीशु के नाम से। Thank you father Lord. आज का दिन प्रभु इनके लिए आशीषों भरा होने पाए, कोई भी कर्जा इनके जीवन में ना रहे, फाइनेंशियल प्रॉब्लम ना रहे, प्रॉस्पर होते ये चले जाएं, विजयी होते चले जाएं प्यारे परमेश्वर। प्रभु आपके लोगों के लिए सब कुछ में आप भरपूरी दीजिए प्रभु। दुआ है प्रभु जितने भाई बहन प्रभु यीशु मसीह आज के दिन में जिस काम पर हाथ लगाते प्रभु यीशु के नाम से तेरे बेटे बेटियों का हर एक काम तेरे नाम से सफल हो, रुकावटें बाधाएं दूर हो और प्रभु सब कुछ इनके लिए आप पूरा करें। थैंक यू लॉर्ड, आपने ऐसा ही किया और आपने हम सब की विनतियों को सुना। आज जितने लोग दुख में थे, समस्या में थे, उनको आपने समाधान दिया है, आपने उपाय दिया, इंतजाम दिया है परमेश्वर। धन्यवाद करते प्रभु। आज के दिन में तेरे लोग बढ़े, फलवंत हो, आशीषित हो, इनके काम बने और प्रभु ये दूसरों के लिए आशीष का कारण हो, क्योंकि इनके जीवन में प्रभु आप जगत की ज्योति वास करते प्रभु, इनका लाइफ प्रकाशमान है पिता और ये दूसरों के लिए लाइट का कार्य करे पिता। Thank you father Lord. जितने प्रार्थना विनतियां आई हैं धन्यवाद देते हैं कि उनकी प्रार्थना सुनी गई, उत्तर हाँ आमीन मिल, मिला है। और जितने भाई बहन प्रभु सेवा कार्यों में शामिल हो रहे हैं आशीष दीजिए, जिन्होंने आपके राज्य में बोया है उन्हें फलवंत करे, अपरंपार आशीषों की वर्षा प्रभु तेरे लोगों पर, उनके परिवार पर होने पाए पिता। कोई भी घटी कमी उन्हें, उनके फैमिली को ना हो, वरन प्रभु बहुतायत से प्रभु ये लोगों के लिए आशीष का कारण ठहरे। धन्यवाद पिता, आपने प्रार्थना सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।